आपका पहला सवाल है, मृत्यु के समय राम भगवान की आयु कितनी थी? आपका ऑप्शन है ए ग्यारह हजार वर्ष, बी ग्यारह हजार एक सौ वर्ष, सी ग्यारह हजार दो सौ वर्ष, डी इनमें से कोई नहीं। इस सवाल का सही उत्तर है बी ग्यारह हजार एक सौ वर्ष। आपका दूसरा सवाल है, राम मंदिर में लगने वाले घंटी का वजन कितना है? आपका ऑप्शन है A 1100 kilograms, B 1200 kilograms, C 2100 kilograms, D 2000 kilograms. इस सवाल का सही उत्तर है सी 2100 किलोग्राम्स। आपका तीसरा सवाल है, राम मंदिर में कितने मंडप है? आपका ऑप्शन है ए फोर मंडप, बी फाइव मंडप, सी टू मंडप, डी टेन मंडप। इस सवाल का सही उत्तर है बी फाइव मंडप। आपका चौथा सवाल है, राम मंदिर में कितने खंभे होंगे? आपका ऑप्शन है ए 360 खंभे, बी 551 खंभे, सी 310 खंभे, डी 312 खंभे। इस सवाल का सही उत्तर है ए 360 खंभे। आपका पांचवा सवाल है, कौन सी नदी अयोध्या के इतिहास को साक्षी मानी जाती है? आपका ऑप्शन है ए सरयू नदी, बी यमुना नदी, सी गंगा नदी, डी कावेरी नदी। इस सवाल का सही उत्तर है ए सरयू नदी। आपका छठा सवाल है, हनुमान जी के बाद रावण के पास श्रीराम का दूत बनकर कौन गया था? आपका ऑप्शन है A Sugriva, B Lakshman, C Angad, D इनमें से कोई नहीं। इस सवाल का सही उत्तर है सी अंगद। आपका सातवां सवाल है, राम मंदिर का भूमि पूजन कब हुआ था? आपका ऑप्शन है ए 2019 ईस्वी को, बी 2021 ईस्वी को, सी 2020 ईस्वी को, डी 2018 ईस्वी को। इस सवाल का सही उत्तर है सी 2020 ईस्वी को। आपका आठवां सवाल है, रामचरितमानस में पुल निर्माण का जिक्र किस कांड में आता है? आपका ऑप्शन है ए अयोध्या कांड, बी सुंदरकांड, सी लंका कांड, डी इनमें से कोई नहीं। इस सवाल का सही उत्तर है सी लंकाकांड। आपका नौवां सवाल है, अयोध्या किस राज्य में स्थित है? आपका ऑप्शन है A Uttarakhand, B Uttar Pradesh, C Haryana, D Rajasthan. इस सवाल का सही उत्तर है बी उत्तर प्रदेश। आपका दसवां सवाल है, श्री राम जन्मभूमि मंदिर का का शिलान्यास किसने किया है? आपका ऑप्शन है A Amit Shah, B Narendra Modi, C Sonia Gandhi, D इनमें से कोई नहीं। इस सवाल का सही उत्तर है बी नरेंद्र मोदी। दोस्तों, यदि मेरी gk video आपको अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और video को लाइक कर कर जाए।